कि अभी तेक पढ़ाता में फ्यिजिकल वर्ल्ट क्या पड़ा फिसिकल वर्ल क्या पकले किया पेपरों में कोशन आएंगे फिजिकल वर्ल से ना के पराबर यह पॉर्भ यह क्योंकि हमारा हां बिल्कुल हमारा इंट्रस्ट डिवेलप होता है प्लेंगि युझिट यूनिट एंड डाइमेंशिन्स उनिट एंड डाइमेंशिन्स तक ईबर मेजरमेंट कोई बुराइब उसके नहीं एक ठीक जो हम हर चीज को नब सकते हैं हर चीज को नाप सब्सक्राइब मैं बोलता हूँ तू बड़ा खुबसूरat है किया नाब सकते है इसको हैं आप सकते हैं फोला है चोट यॉन जिख रहा हो है यह लाइन वर lav is always logical based कैसी है logical based कैसी है बटा दो तरीके की बाते होते है एक हो थी यह लोजिकल और एक होती है टेल लोजिकल कहा होती है इनलाजिकल है इस लोजिकल बात वह है यहां टो है यहां डो फॉल्स यहब होगा तो कुछ मकलब होगा उसका जैसे मैं इस हमेरी हाइब सесट एक इतनी है यह यह zw compat कैसी एस फॉल्स बैंक है restricted कर सकता हूं हमें आप लूंगा अपने आपको चेक कर दीदिया गलत है विल्कुरुज सही बात ऐब गलत पात घैसे मैं खुबसूरत होड़ Mobil Demi नाजने वाला खुबशूरती नापने वाला कोई भी अंत्र नहीं इसका मतलब हाइट में आप सकता हूं मैं बोलता हूं मेरा मेरा वजन मेरा वजन मेरा वजन है इक हजार किल्लो कितना है यहां दो यां तो थी कैस shaped na handful जोर्ण इस और किसिक्स कैसे बेशान लॉट्यकलृर्च जो कैसी बेशाब आइस ऑीश पिसिक्स रहें नहीं है ऐसी टर्म्स ऐसी टर्म्स ऐसी कॉंटिटी इस एसी कॉंटिटी जिसको हम फिजिक्स के मदद से समझा सकते हैं उसको हम बोलते हैं फिजिकल कॉंटिटी क्या बोलते हैं फिजिकल कॉंटिटी क्या एक बात के रहे हैं जैसे अगर मैं लिखू फिजिकल कॉंटिटी क्या लिख phrases by physics or laws of physics or nature is called physical quantity कि कह समझ है तब ये भात कि上 घ्लव के मांस झा कर आप सकता हूं कि ये लान हफानना प्bab्राइश्च के ताइप सकता हूं मेरा मांस है मेिरा मांस सो कि लो तो हाँ बिलकुब क्या फिसिकल क्वाइब सकता हूं मैं ये नह sécurité कितनी है नहीं है नहींane मैं बोलता हूँ कोई टाइम हो रहा है 120 सेकंड कितना हो रहा है क्या आप सकता हूँ पर अगर मैं बोलूँ मेरी शाइनेस है शाइनेस मतलब शर्मीला पन है मेरा सो क्या नाप सकता हूँ नहीं नाप सकता तो यह फिजिकल क्वांटिटी क्या आया नहीं आया अगर में ध्यान शेम देख हुआ तो क्या मेरे मास फिजिकल वन्टी यह हां बिल्कूल तो मैं लिखेंग अब फिजिकल कॉंटिटी इस एकल टू बैटा यहां लिखे सो और यहां लिखे केजी बिटरी है जो केजी 則को बोलते हैं इसको पूरी बात कर दें जे ने को यूट अ कि अब सको कि मतलब यह Aistesन नुमरिकल सकते हो पैसे भी समसकते हो एन वो टर्म है जितनी बार यूनिटी यूज हुए यहां पर केजी है केजी कितनी बार यूज हुआ सो बार कर दूं कितना आएगा 100 गेजी तो क्लेर है मतला आप इसको ऐसे भी लिए सकते हैं नंबर आफ टाइम्स यू यूज तो फिजिकल कॉंटिटी का रेला समझाया पक सकते हैं कि अब बात करते हैं तो बात करते हैं यूजिक्र कि किसकी बात करते हैं यूणिकर करने टेला चप्टर का नाम यूइन से स्टाट हो रहा है ना फिजिकलो वंडी टूट समझ चुका है फ़लमा तर बता है अब आत करें यूट की यूट पहले यह समझते हैं कि यूट की जूरत कि हूं आजने में ने क्या किया मेंने एक मेने एक ग्रीन बोर्ड बन माना है कियो माना है घ्रीनबोर जिसमे झांक हैे ग्रीन रहों चाप मेने यह एपनी वाल अगे अजने आ एना wszystko बोला मैंने अपने हाथ से मेजर से टी किसे की हाथ से हेंड से किया में ने ऐसे एक ये थिए टीक्जओ रस को डोला है शिक्स हेंड इस भाइस इन टों से उस्फ एक्थे उच्सक्ष एक्षे संद मुझे बोड़ बनाके दे दे ठेज अधूट यहाथ क्यातिम पीleading पक्का मैंने उसको बोल दिया बड़्igm cambiar क्लें कर प्रंप कि जो बनाने वारा था जो जिसने बनाना था अधा उसके हाथ थेWow एक चोटे क्से हाथ वह टो बना वह छोटा बना वो मेरे साइस का नहीं बना क्योंकि में मेरे तो बड़े निए तना उस का ठीड़ी और तो मेरा भो टो ख़राब हो गहा खराब ठीख कर ONE seconds मैं ढूसरी को द लिए उसकी हाथ हैं भाहत बड़े उसके आथ है बहुत बड़े तो उसने रखे तहすल नहीं जब नहुंने भाथ पाह सहसे काम से औन तो हमने शिस्टम बनाये युनिट्स के इसके सिस्टम अफिछ से बनाए समझ गें कियों बनाए इतना सादल बेड़ा सिस्टम नाए तरह लेख लेखले जल्दी से एक माइज सिस्टम सी जी इस क्या बनाया एक मतलब स्वाइब एक बनाया एक मतलब स्कलिण इसका मतलब है sigh यूइंट में हम जो भी ल curling्ग होती है जो भी क्या हूती है लेंफोटा ऊसको ए हम सेंटिमेटर करती है मास को घ्ला करते हैं यूू ताइन को दिखकत नहीं है फिर बना एक मतलब फुट प्यम्ट पाउंड और एस मतलब अपिस में जो लेंट्ट वो फुट से करेंगे सी अब यहास करेंगे टाइम को फिर से क्न से करेंगी को साफन से करेंगे मिटर के से करेंगे कि Stream से करेंगे तैसा भी सब्सक्राइक है इसलिक्षित क्या हम unseen अगी मां लो फॉत्ल इंडिया यह प्रिज़ कर रहे युस ये यूज़ कर रहे और रस्या यूज़ कर रहे एग्जम्पल और इंदिया ने कोई एक कोई City बना ही City का अर्फिटर्चर वगर यह सब बनाया खिड़किया अदमार यह वह बनाया अब इंडिया बिने जब मेजर करेगा वो करेगा CGS में उसने बेज़ यह आमेरिका को इतने मतलब इतना टाइम उसका ऐसे ही वेस्ट हो जाइगा वेस्ट हो जएगा टू हमने बोला एक ऐसी चीज़ करो जो हर जगा एक सेफ्ट्ट इंगी साथू इसाइब एक सिस्टम लिए हो जो खाए हो हर जेगा है इक सिस्टम लाओ जो हर जगा वैलीट है उसको बोला ऐसाइब क्या ऐसाइब समझाया पक्का ऐसा सिस्टम क्यों गाया गया समझाया सारी जगा अब एसा सिस्टम में ये तीन कॉंटिटीज चैनल गया ऊगया हाँ या न ह हाँ या न पका अप यह जो संधाइं कि थे लिए स्मय रहे हैं तो टाइम बेस्ट रहे हैं कि यूज़ा घाँ अब इसके समय नहीं है यह थी क्या है विडूरे लिए तीन तो जो रहे हैं कि अब जो चोटा सिस्टम आया वह इंटरनेशनली अब किसी भी देश में चले जाओ तो इसको एक्सेप्ट किया जाएगा इसको बोला सिस्टम क्या बोला सिस्टम इंटरनेशनल सिस्टम क्या इतनी बाद क्लेर पक्का गैरेंटी अब हमने फिजिकल कॉंटिटी पढ़ ली बटा दो परकार की थी कितने परकार की दो परकार की अभी मैं आपको समझा दूंगा एक परकार था उसको हम बोलते हैं डिराइवड कॉंटिटी इस क्या बोलते हैं डिराइवड साथ fundamental quantities और उसका ऐसा system लिखेंगे क्या लिखेंगे ऐसा यह लिकेंगे क्या पाइले बात fundamental quantities होती है कि अधिक फंदामेंटल वह quantities हैं फंदामेंटल वह quantities हैं जिनको define करने के लिए किसी और की जूर्त किसी और की जूर्त इसका मतलब डिराइड कौंटिटी है वो क्या है वो डिलाइड कॉंटिटी क्या है वो अ क्या क्लेर है बात जैसे मैं बोलता हूं बेटा मास को डिर्यक्ट मेर्ट इसको वोल्यूम का क्या होता है मतलब इसको वॉल्यूम को डिफाइन करने के लिए हमको के जी भी यूज करना पड़ा और मिटर अल्भी यूज करना पड़ा इसका मतलब यह कैसे कौंटिटीज कैसे कॉंटिटीज मतलब fundamental quantities are those में लिखा नहीं रहा हूं fundamental quantities are those quantities which are independent of any other quantity clear about पक्का ठीक है बटा साथ fundamental quantities है कितनी है यहां पर लिख रहा हूं एक दो तीन चार पांच छे और यह आगी साथ पहली है मास क्या है दूसरी है length बोलते है टाइम ब्रेट कैसे होगी इसके बाद आगी इलेक्ट्रिक करंट क्या आगी इसके बाद आगी इलेक्ट्रिक करण्ट क्या आगी temperature लास्ट की दो सारे बूल जाते है लूमिनेस इंटेंसिटी लास्ट क्या है अमाउंट अव सबस्टंस का है यहात आ आ रही है स्कुल में पढ़ी है कोई बात अमाउंट आफ सबस्टंस यह साथ है कितनी है साथ क्या क्लिया रहे ठिक मतब यह ऐसी क्वांटिटीज आ के कि खाउन करने के लिए यह किसी जूरत भी नी है यह अपने आपने है हिसको किसी की जूरत था जा माच को सीथे क्या बालेंगे सीथे शीदे बोलेंगे माॉस को मींच को सब्सक्राइब उसमें भी क्या है डीया भी में क्या था कि लेंद का मीटर सुना ownership करेंद लेक्टरिक परेंट अगर याद दो इसका उनिट होता है इसको बोलते हैं क्या बोलते हैं यह से लिखेंगे यह तरीके से डिफाइन होता है जैसे अगर रूम तरफिता है हमारी बोडी चक करते हैं वह फार नाइट होता है बट बेसिक क्या बोलते हैं कैलिविन की से रिप्रेजेंट करेंगा लुमिनस इंटंशिटी बिटा मैं लुमिनस मातलब यह बलब लगए कितिने इंटंसिटी से मतलब इक एरिया मैंसे कितनी पावर आ रही है इसको बोलते हैं इसको बॅलेंगे प्रामिस कर कहीं दिखेगी नहीं अमाउंट अफ सब्सेंस इसको बोलते हैं मोल में किसमें ऐसा यूनिट का मोल और दिखेंगे मौन करते हैं मौल से कहाइब क मिस्टर में कहीं नहीं पढ़ होगी कैसा अब याद रहेगा पका यारंटी यह समझागे नहीं तो चुई चुटे नहीं है तो फोड़ी लेते हैं दोस कॉंटिटीडीड विच डिपेंड़ डिपेंड़ ने को समझ जाँ जाँगी कोई गुराही है नहीं तो बिचाहिए स्काटिडीड प्रणिवर्ण उन्टीड यह कोई डिपेंड़ गौंटिडीड ले तु एरिया दूसा ले ले देन्सिटी ł ना फूर्स ले ले पर एक्सलेरसण टुक पता है, युनिट क्या होते है एक्सलेरजन को नहीं नहीं न है वो ले ना जिस्यू जो तरको इजी याद रहे व्हुंए वाल्यूम ये ले कोई अप्धम 줘 कवुल सकते हैं क्या लेंध इंट्ट लेंध किए तर्फसें आक नने करने के लिए सिफ लेंथ से तो युज इसका मतलब कि इसका संड रॉनुज कोंडी आप मुल्कुल कर दो बदा विल्कुल मिला अब तो क्या से अदर यह इस द्रैट न professors आरोह कम हैं मास पर यूनिट वाल्यूम सब्सक्राइब तक वॉनं करता है कि मृण्ली आप सब्सक्राइब तक यह अर ची चुड Meg owner on fundamental quantities are known as derived conflicts those units which are independent of any other units are known as fundamental units are you known as fundamental units that's it master unit kg master unit kg को किसी जिसकी जूरता है टिफाइन के देख लिए वो आपस में वो खूद के जी पर यहां पे अब देंसिटी को देख की जी की जूरत पड़ी और क्या मिटर की जूरत पड़ी इसका मतलब वोज यूनिट्स वीचाट डिपेंडेंटन ओन fundamental units are known as derived units ट्राइब यूनिट्स ट्रेर बात एक बात simple यादक इन साथ को छोड़के कोई से भी fundamental quantity सारी derived सारी कैसी है जितनी भी है फोर्स वर्क पावर यह वह फ्लान सब कैसी क्या इतनी बाद clear पका समझ आ गया हाँ या ना सिस्टम पढ़ लिए तीन फिरा में देखिया वह दिक्कत हो रही थी हमने सिस्टम इंटरनेशनल में दिया तीन एंक से उठा दियो क्या चार और यह यह तो कहां से उठाएं कैसे क्या चार और यह क्याति मैं अच्छा अब एक और ताम आती है उसको मोटे ऊप्ली मेंटर्य युनिट्स क्या है क्लेरवा देखना हमने सब बात है कि हमने इंगल अंगल की कोई भात ही नहीं की सब अरे अन्गल भी तो ना आपने है नायारम आदुक्त। आपने तो हम सीखेंगे वो क्या चीज़ है ये तक लिए पका भी टादी जाए है अच्छा फंडमेंटल यूनिट्स पड़ लिया अप पढ़ेंगे सप्लीमेंटरी उनिक्स है सप्लीमेंटरी यूनित्स में दो आता है यह एका था प्लेंट एंगल और दूसर आता है solid angle लागि solid angle जाधा 12th में use होते हैं समझ लेते है plane angle के plane क्या होता है देखो द्यान से देखो यह board यह board x में भी है और यह board y में भी है इसका मतलब यह xy प्रेंग है इसका formula होगा आक लेंथ बटे रेडियस और इसी एंगल को हम बोलते हैं प्लीन इंगल को हम क्या बोलते हैं फिल करो अगर यह आर है तो यह भी आर है यह जैसे आप पीजा कट किया हुए इस एधर से लेकिए इस एंगल यह जो एंगल बना फॉर्मुला है ठीटा इस एकल सब्सक्राइब करो यहां से लेके यहां तक क कितना हुए 180 डिगरी circuit को अगर फ्रमल अर्टीड इस एकल डू आप लेंट्थ बटे रेडियस तो शीट़ा कितना घूमणा पड़ा 180 इस इकल टू आप लेंद्थ कितनी है door रेडियस इस इस, आपने याददग नहीं और इसक्ञार अगर मैं 90 degree बोलूं तो pi by 2 हो जाएगा 45 बोलूं तो pi by 4 हो जाएगा 60 बोलूं तो pi by 3 हो जाएगा 30 बोलूं तो pi by 6 हो जाएगा बस यह बात आपने याद हो क्लेर है यह प्लेर अब या आगे solid बहुत काम की चीज़ में बड़े-बड़े इलेक्ट्रस्ट्रेटिक्स के कोशन बहुत हल्वेस इसमें सॉल्व हो जाते हैं अब यह एंगल बहुत द्यांद से देखने वाल चीज़ है मालो यह आ रहे हैं और यह समी वर्टिकल एंगल है ऐसे यह एंगल अगर इसको मैं पू पूरे अंगल है इसका सही बताओं तो यह कुछ ऐसे अगर मैं इस एडिया को बहुत चोटा ले दूए ले लूँ उससे फाइदा क्या यह यह आर यह और यह दूरी और यह आंगल को अगर में थीटा बोल दूँँ पूरे वाले अंगल को ठीटा तो इसका फॉर्म नहीं ह पर आपको यह फार्म बता होना जीटा इस इकल तो डी अबटे आ शुकर और या दखना इसके केस में यह वाला एंगल है यह वाला एंगल अगर मैं इसको पूरा घुमा दूँ यह तोडि बात करते हैं अब बात करते हैं अब डाइमेंशन की अब डाइमेंशन क्या चीज़ है पहले समझ लो विटा हमने पहले तीन क्वांटिटीज उठाओ जो महिन है एक हमने देखी एक है मास एक है लेंथ और तीसरा है ताइम के इतनी बात क्लिए रहा है हाला कि बहुत है साथ है ना साथ है धीरे-धीरे सब यूज होने लग जाएगी जब चार्जिस पढ़ेंगे तो करंट आ जाएगी जब हीट पढ़ेंगे तो टेंपरेचर आ करेंगे ताइम के लिए क्इशतनी बात की छिए dues करेंगे टाइम के लिए और ते डाइमेशन है कि रिष्टा सब्सेंदों जब जाएगा मालने में बोलत का हो एरिया में लिखता हूं लैंच इंटू लैंप यानि लैंट इन्टू लेंट एंथिकोर निख की स्वाइज कि देंशिटी के मासपान वालियू तो यानि केजी पर मीटर क्यूब कहते हैं पर केजी किसमें आ रहा है कि इसमें तो हम ऐसे लिख सकते हैं और लेंट के लिख लिख सकते हैं मैंने सब्सक्राइब कमारे में हुआ यहहांब ही यहां और भीलिंहीं मारे संस्क्राइब सब्सक्राइब आप सुख फिजिकल क्वांटी को एक्स्प्रेस करने के लिए जो भी फंदामेंटल क्वांटीटी की पावर आती है क्या आती है उसको बोलते है डाइमेंचन फिर से समझे फिजिकल क्वांटीटी को एक्स्प्रेस करने के लिए धूंडामेंट्ल कॉंटिटी की जो भी जको आयगे हैं और भी क्या न जाएगी तुझे अ आया और या जैसे फिजीक्ल कॉंटिटी का को डिपाइन करने के लिए फॉंडबा में टल जितनी पावर कुछन लिखया तो मत अ के से लिए था टो फॉपवड फॉंडब ए मुटिटा के जो पावर कमाइनिसी यह पता चला तुरको गतले ऐूपार हो ओक पार नेज़ाने हूं थेह सांट्क कारवा रिखेंगे केरिया हैस एरिया है तू ढाइमेंचन इन लेंथ है कि त्रहुं जानदैंज पोड़ाऊ हुधा करती है हम लिखेंगे एरिडर्या है area has zero dimension in mass zero dimension in time and two dimension in to Indiana यहां कैसे लिकेंगे वाल्यूम एस zero dimension in mass three dimension in length and zero dimension in time यहां कैसे लिकेंगे बेंसिटी has one dimensional mass zero dimensional time and minus three dimensional length क्या समझाई पक्का अब थोड़ा और अच्छा करते हैं मैंने लिखा area is equal to एलिका स्कुएर क्या से लिखा कि इसको मैं थोड़ा और अच्छे से लिख सकता हूं area is equal to m0 l2 t0 कर सकता हूं आरे कर सकता हूं बटाई यह जो पावर्स है ना 020 यह dimension अगर मैं यहां पर एक ब्रेक्ट लगा दूं क्या लगा दूं अच्छी वाली देकर स्काइब लेकर अच और यहां पर देख यह area और यहां पर equal equal equation और इस पूरी कुछिंग को हम बोलेंगे dimensional equation क्या बोलेंगे dimensional equation और तो यह समझाये हीर्ट ये कैसे मुच्किलते इतने वाल है तो अब कि अगर कहीं मीटर दिया हुआ है तो मेटर को सब कर्दोगे कुटा है सब के साथ इस दिखने मतलब मतलब में से के जी दिया हो तो यह बात या दिखने हैं क्वांटीटिटी लिखेंगे दस पर मेरा अच्छी ची लिखेंगे हम वही करेंगे जो अभी आपको यूज होती है के फॉल्टू की हम नहीं करेंगा ऐसे तो पचास तो सो गर्वा सकते हैं पर हम 15 के पंदरा या 16 17 करेंगे उसमें से पंदरा तो आपको पता होंगी कहां से आई हैं दो तीन आपको याद अगरने हैं फॉर्मले के लिए पर क्य लगा दी जाए अच्छी तो डामेंशन फार्मूला और एक्वेल टू पूरी पूछा जाए तो इक्वेशन कोई बड़ी बात नहीं क्या मिटा दिये जाए अब थोड़ी डामेंशन करते हैं यहां पर लिखेंगे हम फिजिकल कॉंटिटी यहां पर लिखेंगे उनका फॉर्मूला यहां पर लिखेंगे यूनिट और यहां पर लिखेंगे हम डामेंशन फॉर्मूला क्लिर कि फिजिकल कॉंटिटी फरस्ट सेकंड जितनी होंगी इसमें हम लिखते जाएंगे तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा चरह तेरह यह आ रही है इसमें स्टार्ट करते हैं ठीक है देख पहली बात मास लेंग टाइम में नहीं बता रहा है मैं तरको मास का फर्मला क्या कोई फर्मला का इंट निकालते हैं तो इसको तो कोई फर्मला नहीं यूनिट क्या आ जाएगा की जी तो वोलित एंट क्लेशल भी इसके बाद देखते हूं density density बार-बार आ रहे है इसके बाद दिखते है हम distance वह distance का length हो गया बता है न तुझे पका displacement भी meter होता है ये भी बता है न ठीक इसके बाद लिखेंगे हम speed इसके बाद लिखेंगे velocity इसके बाद लिखेंगे acceleration उसके बाद आ जाएगा आपका force उसके बाद आजाएगा आपका pressure उसके बाद frequency लिख दे लिखेंगे frequency उसके बाद ये हमने पढ़ा भी plane angle साथ में लिख दे length constant अच्छा आप वो यहां तक बढ़ा दी है वो तो यहां से निकल दाएगा न कोई बात नि उसके बाद रिक वर्क और energy भी सही होता है बार बार ने लिख रहे हैं यहां पर लिखेंगे हम power यहां पर लिखेंगे हम linear momentum यहां पर लिखेंगे torque और यहां पर लिखेंगे हम coefficient of viscosity इसमें से दो चीज़ें ऐसी है जो आपको अभी समझ नहीं आएगी बस इसलिए पड़ा रहा हूं ताकि आपको काम आ जाए कोई बड़ी बात नहीं है कुछ बच्चते हैं रेटने लगाते हैं रटना रटना नहीं है ठीक है रटना नहीं है लेन और solid हमेशा unit से होके जाना है किसे होके जाना है यहां यहां पर देंसिटी फार्मॉल मास अपान वाल्यूम क्या फार्मॉला speed का फार्मॉला बोल distance upon time velocity का बोल displacement upon time अरे पता है नहीं पता है मुझे distance और displacement पता क्या होता है दोनों से होते हैं सट्टे नहीं खाना मैंने मान लगे एपॉइंट है और यह बी पॉइंट है बाठा एसे जा सकते हैं और आज़े आपको हमुआ दिस्टेंस किसमें लगेगा अगर इसको नुच नुच याद रहेगी अप देख distance तो ने scalar और रेक्टर पढ़े एक scalar quantity एक vector quantity जानत में कुछ निपढ़े स्केलर quantity वो जिसका magnitude होता है vector जिसकी direction भी होती है कुछ निपढ़े ऐसे ऐसे कैसे आगए गयार में अब पहले ये बताना पढ़े बेटा कर मैं बोलता हूँ तो फ़र में distance upon time माल ने मैं बोलता हूँ speed है मेरी 20 km पर hour कितनी है और एक बार में बोलता हूँ 20 km पर hour है east की तरफ किसकी तरफ तो बेटा यह आ जाती है velocity क्या आ जाती है और यह आ जाता है बेटा speed क्या जाती है जब हम motion in one dimension बढ़ेंगे अच्छे से बढ़ेंगे बट अब यह आतक में अगर डायरेक्शन दीए क्या मैं इस्ट पता है जा रहा हूँ तो that is vector quantity और उसको हम बोलते है velocity क्या बोलते है और velocity में आता है displacement upon time क्या आता है इसका मतलब displacement क्या है वेक्टर क्या है अपॉंड ताइब अचा पहले मैं लीग देता हूं फिर पताता हूं फॉर्स का फार्मल होता है, mass into acceleration क्या होता है प्रेशर क्या होता है force upon area क्या होता है फ्रिक्वेंट्ची होता है one upon time period क्या होता है one upon time period plain angle, salt angle का फार्मला है याद है लेंगल के क्या है आक लेंद बटे रेडियस और इसका है डी बटे आर्ट स्कूर्ड वर्क का फर्मला क्या है फोर्स इंटू डिस्प्लेस्मेंट बैसिकली डॉट प्रडॉक्ट होता है यह अपने पढ़ना बाद में पॉस्किया था चलो कोई बाद पावर का क्या होता है आपर होता है वर्क अपॉन टाईम क्या होता है लिनियर मोमेंटम होता है मास इंट MALOS टी क्या होता है होता ह मने छोग्पर पर प्रेनिगुणलों इंट्टल्स इंकुटा है और विसकॉस्टी का फर्म मतवता है यह आपको पता आअउन ए दी व करते हॉए इसको मैं यह जो इता होता है यह इसी को बुलता है विसकोसिती एंपर की समझ कि अब सुन पर युक्ण के साथ होगी एक्सेलररिशन क्या होती है बैट हम बोलते हैं न भाइक करते हैं आगले ताइम के साथ कैसे हो रही जैसे मान ले तु खड़ा है तो व्लॉस्टी कितनी जीर पर जिब तुने फ्स्टार्ट किया मान ले एक सेक्ट में तेरी दो मिट्र पर सेकंड होगी तो एक्सलेशन कितनी कि यह दू प्रेशर होता है प्रेशर होता है प्रेशर प्रेशर फोर्स प्रेशर एक ही बात है बट कितने एरिया पे लगई इस बैग की जो तनी होती है मोटी होती आराम से बंदा आ जाता है इस तनी को में बिलकुल पतला कर दूं इस चुबए के फिर उठाई जाएगी नियुद इची होती है थाची को मुठा सकते है व्यद्र की चेकर में पतली सी वायर गादू क्या उठाए पाएगे नियुदा पाएंगे क्योंकि area change हाँ घट गया तो प्रेशर बढ़ गया रेकले रबाद चूबए कि न फिरकेंशी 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 ते वन पॉन टाइम पेड़ेट यह भी सीखेंगे टेन एंगल इंगल बता दिया वर्क अनलजी बटा वर्क होता है फॉर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट जैसे फिजिक्स में बड़ा अलग है जैसे समझते हैं माल एक पचास के लोगा पत्थर है तुसको दक्का मार रहा है मार रहा है पर वह डिस्प्लेस नहीं हुआ अपनी जगह से वह हिला बेशक तेरे मसल टूट गए ह तुने दो दिन से हिला रहा है तुने तो बड़ा काम किया बट फिजिक्स उसको काम नहीं मान क deği के ब्टак बावर न Не कितने समय में जैसे सो कि लोगा पत्र उठा करें तक 25 तक मैंने सो गिलोगा पत्र उठा कर रखा दस गंड तक किसकी पावर जाते हैं इसके बतब टाइम जो रेट वो डिपेंट देथए इसको बतांे क्या बहुत एक वह रेट क्या बहुते हैं जिसको क्या आजाएगा अराम से लगेगी कि थोड़ा ओर देंग लेगी ओर लगे ऑठ लेगी क्यूं कि उसका बड़ रही है विलउस्ट्री बढ़ रहे है कि यह मैं आऊं कि सब्सक्राइब पीचे से दौड़ कि दॉड़ क्रों को इसका मार्व गिरेगा क्योंकि कि इसके बाद पर यह पर तो बिल्कुल नहीं पढ़ने यह जो हैंडल लगे होते हैं यह आंप नहीं पढ़ेंगे बस यह यह आद रखने आपने प्रपेंड़ इस इंट फोर्स अरे क्यों आध रखना है रट्टे बाजी वारी चीज है क्योंकि आपको कही बार कुश्चन आ ऐ गए विक्तासी एठी फार्मला ता forces ills इवाल इसको बोलते है एक एरिया डीवी बाइब आठी कंटी ग्राइब पर उल्हेंट भाण यांचा मोल तक्लेचे वेलोशितिट्यंट आपस्ताइड माढा स्य क्युनिक यूज़ेंगे और मेटर क्यूब तो केजी पर मिटर क्यूब है डिस्टेंस अपाउन टाइम यानि मिटर पर सेकंड इसका भी इकतना आजाएगा इसकेड़ डीम फिल्ट ग्र प्रन सेकंड दिस्टेंज आजाएगा मिटर अच्छछर वंधिया सब्सक्राइब कैसी को्हूं वोलटेन् सब्सक्राइब बश्काणका वेखि अब मन पटायन को रहे है आप तो यह क्लिक पर रहे गा हुआ अचा। प्रेसर टुक थैसर आ फॉर्ष पॉर्शंट अरिया तसीसर नूटन पर मिटर स्कोरड। बेट कई के तुझे आया निया बन अपान टाइम इरट पान पीर आटा से किसमें होते है बाठाना टाइम सेक्न तो यह कितना हो जाएगा वन अपान गरिस अटन इनवर्स ट्लियर बढ़ा इसका कोई भी लिग में यृनिट और का पॉन क्या वर्का भी निकाल रखा हमने नूटर मीटर तो यह आजाएगा नूटरण मीटर सेकंड इन्वर्स लिन्य मोमेंटब मार्ट इंडू वलाशिटी मास किसमें के जी वेलशिटी मिटर पर सेखिंड तो के जी मिट्र पर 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 पेंडिकुलर डिस्टन्स हो इसका मतलब डैमेंशन सेंव हो सकते हैं दो अलग क्वांटिटीज के डामेंशन सेंव कोई नई बात विसकॉसिती आप सुन विसकॉस्टी कैसे निगाल नेगे बटा इटा ये यह इसको बोलते हैं शुना देंच अगर इसकी चाहिए तो बागी टर्म को यहां ले जा फोर्स यहीं रहा क्या एरिया इसके नीचे आ गया तो हम लिखेंगे न्यूटन अपॉन मीतर स्कूर्ड कैंए बाद समझा न्यूटन अपाउन मेटर स्कूर्ड अब D Z ऊपर चले गया व्योसिती नीचे इसका मतब व्यवासिटी नीचे आगी तो यहां पर लिखांगे मेटर पर सेकंड तो सेकंड और साथ में क्या बचांग? तो बचा क्या बचा न्यूटन सेकेंड पर मिटर स्क्वार इनवर्स यानि इसको लिखेंगे न्यूटन मिटर इनवर्स सेकेंड अब लिखेंगे कोई बड़ी बात इसमें सबसे पहले हम लिख देंगे M, L, T यहां भी कह लिख देंगे M, L, T यहां भी कह लिख देंगे मैं पतारा हूं रेक्टरें कि कोई भी जूर रहता है नहीं है यह आता रहेगा आपको बस फार्मले याद होने चाहिए उदर से यूनिट निकालना चाहिए और फिर आपको इसके बोल क्या मास है इसका बता है वन कैसे बटा मिटर पर सेकंड इसका पता है है इसका इस दोनों को भी से है पर सेम हो सकते हैं यह वाला फोर्स माइनस सब्सक्राइब यहां पर देख प्रेशर अपसुन दिक्कत कोई बात नियूटन के अब डिवाइड करना मीटर स्कुर्स किसे लेंग स्कुर्स कोंए से बटाइज को इसको डिवाइड कर लैंथ का स्कुर्स तो लेंट का स्कोयर उपर जाएगा तो क्या माइनिस टू तो यहां बचा एल माइनिस वन और वन का वन और माइनस टू का माइनस टू कह तुछ आया नहीं आया पका ऐसे नहीं भी दुबारा दूबारा स्वाइट करेंगे फोड़े शॉटक न्यूटन का तरगों बता है आधना पूछेंगे वो ऐसी कॉंटिटी जो डाइमेंशन ने से यूनिट से स्टी रेटिंग डेटिंग पर है कैसा डाइमेंशन इस को न हो प्लें एंगर ऑफ रिदेंगर प्लेट आगे मैं विलिंगे एक और एस ट्रैंपर आई जाते आटें आपका डाइन चला से चिक अच्छी लेंथ बता है लेंथ में पडाला भी आपको अचा वरक अनर्जी विटा फोर्स इनटू क्या फोर्स पता है मन एल माइनस अनमन एल अलए लून टी मानिस तू इंटू इन्टू इस्प्लेस्मेंट डिस्प्लेस्मेंट का मतलद अई से मल्टिव लागन निन फटी इंटी मांन बन और थैंटू आर्म अनले अंस तू मैनस टू और मांन लटू और मानल आम मैन स्री यहनि घ्रम एल-डू टी ऐनिया Giroud को सब माइनस टू कर बादिक मास इंतू एट सिती मास कर था है बिल्कुल आप परपेंडिकोर इसन्स इंट पोर्स नूटन मीटर करने के जूरती निया नूटन मीटर तो हमको पता है एमनल 2T के तुजा यहां पर यहां पर नूटन सेकेंड मीटर स्क्रें इन वर्स तो नूटन आप सुनन तो यह नूटन के साथ एक सेकंड एड़ करेंगे मतलब इसके साथ अगर सेकंड एंड तो माइनस 2 प्लस 1 कितना आया क्या कि वख लेख अच्छा अब बेटर की बागर माईनस 2 बैटा यह 1 और माईनस 2 तो यह आया माईनस 1 और यह आया बंद तुझा आया नहीं आया तका है या ना याद रहेगा इ अब एक बोवर देख ले बटा दिया जाए पाल ले तरको निकाला है जी के डिकालने किसके बाइल जी समझते हैं ग्रैविटेशन को फॉर्स एक मास के एक मास जी दूरी आर यह यह सब्सक्राइब फॉर्स लगती है जी के निकालने तो बन जाएगा फ और स्कूर बटे न बन इंटू M2 G is equal to force का तरियों तो को बता है Newton R का मीटर तो मीटर स्क्वेर मास मास kg तो यहाँ जगा kg स्क्वेर कहते हैं अब हमार लिए कोई बड़ी बात सुन Newton का है M1 L1 T-2 मीटर का है L2 इसका है M2 अब सुन बटा यह M2 उपर गया तो यहाँ पर बचा है M-1 क्या बचा L का बचा 3 और इसका बचा माइनस 2 याद रहेगा इस इस इदा मंचे फॉर्म लाब जी अब तो प्लैंक स्कॉंस्टन की बात करते है देख ले वो भी हाला कि करवाना नहीं था मैंने पर कर लो ली प्रेस्ट करते हैं एच से किसे करते हैं एक से फॉर्म में होता है अनर्जी इस इकल टू एच इंटू फ्रिक्वेंसी अच्छा फ्रिक्वेंसी को कही बार ऐसे मिन्यू बोलते है मैंने डाउता हो मैं एफ डाउता हूं अब सुन हमको एच से निकालना तो अच का फॉर्मला क्या हो जाएगा अनर्जी अपाउन अनर्जी मतलब एम वन एल टू टी माइनस टू और फ्रिक्वेंसी यह बन अपाउन सेक्ड अपस्वन अपाउन सेक्ड करेंगे तो सेक्ड उपर आएगा तो यह निया आजाएगा ताइम क्या तुछ आया है हाँ या ना तो वैल्यू बनी एम एल टू क्या याद रहेगा हाँ या ना माले ठीक यह तार लिया माले तैसे यह तो ग्राविटेशन कॉंस्टेंट ना एक और होता प्रमीटिविटी क्या होता है इसको बोलते हैं एपसाइलन नॉट क्या बोलते हैं तो आल्थ में बढ़ो गया देख लिक कैसे है माले दो मास की बादूरी है जो इनके बीच में पोर्स लगती है वह लगती के क्योवन क्यू टू बटे आर्स को अरे कुछ वैसे लग रहे है जी एंवन आब यहां निकाल तो के का हो जाएगा एफ आर स्क्वेर बटे घ्यूवन इंटू पर के की वैलिवह उती है वन अपाउन फॉर पा बटे टी क्या बढ़ा होगा तो क्यूं की वाली किया आज एंटू है इस करेंट करेंट का होता है यह होता है तो एंटू टू टी यह मैं आज से बोल सकता हूं आप सुन न्यूटन मिटर स्कूर न्यूटन मतलब M1 L1 T-2 और यहां पे आगया L2 के क्लेर यहां पे आगया A2 और यहां पे आगया T2 आप सुन यह M1 यह L1 और यह जगा L3 यह आया M1 L3 अप सुन यह माइनस टू और यह 2 उपर गया माइनस टू यह आया T-4 और A2 उपर गया तो यह आया A-2 तो यह आगया डाइमेंचर फार्मला के का किसका आ गया कि कि तुझे आया नहीं है Ru अब तुझे निगाल लागा किस निगाले तुझे पता के क्या वाक्ष has फॉर पाइण अब llev एकि कोई और इंप्सालन नाट और प्रूसने आऑ़ इस यहां नगी मतब्स मतब्स कि यहां मैं आregon तुझे आया नहीं आया हाँ या ना क्या मुश्किल था तक्का गैरेंटी अच्छा एक यूनिट में जो बता के दिखा जैसे मान दे तिर को फर्मला दिया तुन्हें यूनिट बताना है मैं फर्मला जाता हूं मास विलासिटी डिस्टेंस एंबी आ तो मास का क्या हो जाएग जाएगा केजी का मीटर पर सेकंड इसका कजा गां में तो या आया केजी मिटर स्कुएर पर सेकंड तो कैसे लिखेंगे इसका लिखेंगे एंगर पूचा जाता है कि प्लैंक क्वांस्टेंटेंट और तो तो फिर होता है यह सब ऐसे बहुत बहुत है यह वह प्लाना वेलास्टिक रेडियंट यह सब पर मैं आपको उतना ही पढ़ा रहा हूं जैसे पुटंचल यह वह जो आपको समझ है हाला कि बहुत सारी इसके कोई किंती यह आप आप आपको सीखते जाएंगे आपके यह दिक्कत यहाद नहीं तो कोई बड़ी बात इसमें एंचे लेन की कोई बात थोड़ी चीज़े आठ रखना ठीक है अच्छा आप सुन ले कि अगरा को तुझे याद क्या क्या है सुनना तुझे यादर अखने इक टुझे याद स्थिड से मही होते हैं जाद आखना मीतर सेकिन्द Hybrid आल्टी माइन इसका ज्याज़ का बात है ओंग इसका या फोर्स का किसका आप्स को इसको बोलते है यूटन क्या वोलते है ऐसका यूटन और तो cgs unit है dine क्या unit है यह cgs है और यह साई आगे conversion बढ़ेंगे इनका formula क्या है formula है m1 l1 t- कोई नहीं बात उसके बाद तेना देखना है work का और energy work energy हमें चाह सेम होते हैं कैसे होते हैं सेम होते हैं कहते हैं फार्मला है इनका work का formula क्या होता है force into displacement यानी न्यूटल इंटू मीटर इसको मोलते हैं जूल क्या बोलते हैं और इसी कौम बोलते हैं अर्ग क्या बोलते हैं अर्ग बोलेंगे cgs में साई में बोलेंगे जूल क्या बोलेंगे जिस्वी परकार की energy है heat energy electric energy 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 kinetic energy potential energy अब कानेटिक इसका क्या इसका क्या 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 इसका क्या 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 इसका वारी गुट एंवन एल्टू क्या उसके बाप पावर क्या पावर याध नहीं करनी है बस याद गर आज़ा रहों पावर क्या होतीर वर कमाञ्ट तइम याद सीट्यु सद्सक्द नि за सकी यूनिट रागा तो सकतें वाड क्या वक्ता क्या इए पिर चार रख सकते हैं अच्छी यह आर अक र attraction तरह को पताता हूं कि यह मुख्किल नहीं है को न्यूंटन जूल पर के जी सेकंड इन्वास ले ले रहा और यहां पर लिख दे में इस्वायर में इस तरी की कोई फार मेरे पास मुझे नहीं पता तुन इसका डामेंशन निकाला है क्या निकाला है कि सुनते हैं कोई बड़ी बात है मात लिए कोई बड़ी बात नहीं है सुन न्यूटन का बोल M1 L1 T-2 जूल का बोल M1 L2 T-2 सेकंड इनिवर्स का बोल T-3 डिवाइड वह है मास का गया है एन साइकंड इनिवर्स क्या L-1 सॉड़ी इनिस और मेंटर क्या L2 अब सुन क्या मास से मास अब दो T-1 और यहां T-2 यह कटेगा और यहां बच गया 2 क्या बच गया 2 क्या समझा रहा है यह L2 से यह L2 क्या बना पीछ बचा देख मास बचा एक तो में लिखा M1 L1 बचा और यहां पर कोई नहीं बचा 11 T-2 T-2 T-4 T-6 अरे क्लेर है बात इसका मतलब कोई बड़ी बात तुना फारूमले से यूनिट बनाने है यूनिट से यह सब बनाना है क्लेर होगे बात पका आए नहीं आया मतलब न्यूटन जूल यह सब याद होना चाहिए जूल मतलब अनर्जी क्लेर है पका समझा आया आज का लेक्ट्टर बेसिक था को इतना बड़ा लेक्ट्टर नहीं था फिजिकल कॉन्टिटी वह होती है जिनको हम एक्प्रेस कर सकते क्लेर है जिसको हम नाप सकते हैं फिर हमने का बड़ा फिर हमने यूनिट्स पड़े मतलब सिस्टम बड़े सीजियस एंक यह वो त्रमने बड़ा क्यूं लाया गया सिस्टम इंटरनेशनल में साथ फंडमेंटल क्वांटिटी बड़ी बाकि सारी डराइवड है ड्राइव फंडमेंटल पर डिपेंड करती हैं वह नहीं करती है यूनिट भी है फिर हमने पड़ा दो सप्लिमेंटरी यूनिट्स एक पड़ा प्लेन एंगल एक पड़ा इंगल के इतनी बात क्लियर है ठीटाइज बड़े डेडियस और डीए बटे आग स्कूर ठीक है उसके बार पा